नमस्कार दोस्तों, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। झारखंड पात्रता परीक्षा यानी कि JTET, उसका सिलेबस क्या है आप लोगों के मन में बार बार सवाल आ रहा होगा। अगर आप इसे CTET से कंपेयर कर रहे हो तो आप कुछ हद तक सही और कुछ हद तक गलत हो। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ इसके बारे में पूरी डिटेल से आपको समझा दूंगा। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो भी पहली बार चैनल पे आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और हमारे टेलीग्राम चैनल से आप जुड़ सकते हो, जहां पे सारी पीडीएफ जो है फ्री में अवेलेबल कराई जाती है, जो भी रिक्रूटमेंट या कोई भी नोटिफिकेशन आता है उसका। तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए टेलीग्राम पे जा कर के Mithun Singh सर्च कीजिए, जहाँ पे आपको जो है 3000 प्लस स्टूडेंट जुड़ चुके हैं, या फिर आप नीचे कमेंट सेक्शन में जाकर के लिंक से क्लिक करके जा सकते हो, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा आपको। आगे बढ़ेंगे, देखिए सबसे पहली बात सिक्स टू एट के लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए। तो सबसे पहले आप जान लो सिक्स टू एट के लिए जो आपको है टाइमिंग तीन घंटे का मिलेगा। मैंने पहले ही सिलेबस बना रखा है वन टू फाइव का, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। वन टू फाइव के लिए आपको सिर्फ दो घंटे तीस मिनट मिलते हैं, लेकिन सिक्स टू एट के लिए आपको तीन घंटे का समय मिलेगा। याद रखिएगा, अगर आप दिव्यांग यानी कि हैंडीकैप हो तो आपको तीस मिनट का एक्स्ट्रा टाइम मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं, याद रखिएगा यहाँ पे जो ऑब्जेक्टिव टाइप एग्ज़ाम का क्वेश्चन आएगा, यानी कि आपको ए बी सी डी में से कोई एक चुनना होगा और नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, यानी कि आपको सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करके आना है, भले आपको आता हो या ना आता हो, लेकिन फिर भी आपको बनाना है। तो वन टू फाइव के सिलेबस को नहीं देखेंगे हम लोग, देखेंगे सिक्स टू एट के सिलेबस को। यहाँ से देख सकते हो आप, बाल विकास एवं शिक्षण पद्धति अनिवार्य रूप से, यानी कि जिसे आप सीडीपी पैडागोजी जो समझो, वो आपको 25 25 पूछा जाएगा। सामान्य शिक्षक के लिए हिंदी अंग्रेजी याद रखिएगा, कोई भी टीचर आप बनना चाह रहे हो सामान्य शिक्षक के लिए तो हिंदी और इंग्लिश रहेगा ही, और आपका जो रीजनल लैंग्वेज है वो भी आपको पूछा जाएगा। तो यहाँ से देख लीजिए, सामान्य शिक्षक के लिए आपको 50 नंबर यानी कि 25 दूना 50 नंबर आपको देखने को मिल जाएगा। 50 नंबर आपको जो है क्वेश्चन देखने को मिलेगा लैंग्वेज से और हिंदी इंग्लिश से, और पचास, पच्चीस नंबर जो है वो क्षेत्रीय जनजातीय भाषा। अब ये क्षेत्रीय जनजातीय भाषा क्या है, जैसे कि अगर आप देवघर से हो तो आप अंगिका या खोरठा चुन सकते हो, यही अगर आप जामताड़ा चले जाओ तो वहाँ पे आप संथाली, बंगाली या फिर आप अंगिका चुन सकते हो। तो हर स्टेट की अलग-अलग रीजनल लैंग्वेज है। अगर आप उस डिस्ट्रिक्ट से जाना चाहते हो तो आपको उसी डिस्ट्रिक्ट का लैंग्वेज को प्रेफर करना होगा, चुनना होगा। You are आपको जो है क्या करना करे, कंपलसरी कर दिया गया है, आप उससे अलग नहीं जा सकते हो। अब बात करेंगे पार्ट टू की, यानी कि जिनका साइंस है और जो सोशल साइंस है उसके बारे में भी मैं आपको डिटेल से समझा दूंगा। साइंस के लिए देखिए आपका अगर सपोज कर लो मैथमेटिक्स या फिजिक्स केमिस्ट्री में से कोई एक है तो आपका मैथमेटिक्स से सेवेंटी मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा और याद रखिएगा फिजिक्स और मैथ वाले लगभग एक ही कैटेगरी में गिने जाते हैं, तो इसमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपका मैथमेटिक्स से 70 नंबर पूछा जाएगा और साइंस से 80। अब साइंस में कौन सा, भौतिकी और रसायन आपका 40-40 मार्क्स का पूछा जाएगा। अब जो बायोलॉजी वाले हैं उनका क्या होगा, तो उनको देखो आपको जो यहाँ पे दिख रहा है 150 मार्क्स का एग्जाम, वो आपके सब्जेक्ट से लिया जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हो वनस्पति विज्ञान और जीव विज्ञान से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा और रसायन या फिर आपके अकॉर्डिंग जिस तरह का आपका सब्जेक्ट है उस तरह से आपका मैथमेटिक्स का क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। आगे देख लीजिए, इसी तरह से अगर आपका इतिहास से 50 नंबर पूछा जाएगा, भूगोल से 50 नंबर पूछा जाएगा, राजनीति विज्ञान से 50 नंबर या अर्थशास्त्र से 50 नंबर या फिर समाजशास्त्र से 50 नंबर पूछा जाएगा। लेकिन याद रखिएगा आपका कोई भी ऑनर्स पेपर हो, आपका कम से कम यहाँ पे इन तीन इन्हीं सारे सब्जेक्ट्स में से कोई तीन सब्जेक्ट्स को आपको चूज़ करना होगा। जब आप फॉर्म भरने के लिए नोटिफिकेशन आएगी तो वहाँ पे और चीज़ें क्लियर कर दी जाएगी, यानी कि हर क्वेश्चन के लिए तीन मार्क्स रखा गया है, यानी कि 150 मार्क्स का आपका सब्जेक्ट से एग्जाम होगा, सब्जेक्ट कंसर्निंग से। आगे देखिए लैंग्वेज टीचर के लिए क्या होगा, अगर आपका इंग्लिश है 75 का तो हिंदी, संस्कृत, उर्दू में से भी आपका 75 75 होगा, यानी कि आपको लैंग्वेज पेपर में दोनों लैंग्वेज पेपर को देखना पड़ेगा। यहाँ भी आपका कितना होगा, 150 मार्क्स का एग्जाम होगा। तो ये बातें थी। देखिए यहाँ पे मैंने सारी चीज़ों को क्लियर करने की कोशिश करी है। और याद रखिएगा विज्ञान विषय और सामाजिक विषय के लिए क्रमशः चार और खंड पाँच होंगे और जिनमें से क्रमशः दो या तीन खंडों का उत्तर देना अनिवार्य होगा। यानी कि अगर किन्हीं का लैंग्वेज टीचर कोई बनने जा रहे हैं तो उन्हें इस सेक्टर को छूने की ज़रूरत नहीं है, साइंस वाला सेक्टर छूने की ज़रूरत नहीं है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न पत्र हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषा में होगा, बिल्कुल सामान्य सी बात है। आपको हिंदी या इंग्लिश के अलावा और कोई लैंग्वेज में पेपर नहीं मिलेगा, सिर्फ रीजनल लैंग्वेज जो आप चुनोगे वो आपका वो जो है हिंदी या इंग्लिश से होगा। याद रखिएगा सिलेबस जो होगा इलेवन ट्वेल्व के अकॉर्डिंग होगा, यानी कि आपको इलेवन से ट्वेल्व तक के सारे क्वेश्चन जो एन सी ई आर टी के बुक्स हैं वो पढ़ लेना है। देखिए एक और बात मैं अब आके आपको बता देता हूँ, कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए या फिर आप मुझे मेल कर सकते हो your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर ईमेल कर लीजिए। Instagram पे हो तो at the rate I Mithun Singh पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो। और नोट्स या फिर कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो JTET के रिगार्डिंग, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। एन सी ई आर टी के बुक आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हो, उसके लिए भी मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, ईमेल कर लेना आप। तो फिलहाल के लिए इतना ही, I hope कि आपको सारी बातें क्लियर हो गई होगी। तो फिलहाल के लिए इतना ही। You guys are amazing, keep reading, keep learning, keep growing. Thanks for watching this video.